हेलो एवरीवन, आज हम इंडियन फॉरेस्ट सर्विस के अंदर 2018 में जो जनरल इंग्लिश का पेपर था उसमें जो ग्रामेटिकल एरर के क्वेश्चन थे वो हम डिस्कस करने वाले हैं। CAPF exam के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पहले भी बताया है दो एग्जाम बहुत इंपॉर्टेंट है। CAPF exam के लिए अगर आपको GRAMMAR प्रिपेयर करनी है तो इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का कंपलसरी इंग्लिश पेपर जो होता है वो आपको पढ़ना चाहिए, प्लस सिविल सर्विस के अंदर कंपलसरी इंग्लिश पेपर जो होता है उसके अंदर जो GRAMMAR की GRAMMAR पूछी जाती है वो भी आपको प्रिपेयर करनी चाहिए। हर एक कॉन्सेप्ट का पता होना चाहिए कि कहाँ से यूपीएससी पूछ रहा है, वही कॉन्सेप्ट आपका CAPF के अंदर रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। Let's start Indian forest service 2018 के अंदर ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स। पहला हम देखेंगे rewrite the following sentences after correcting the grammatical error in each. इसके अंदर देखिए स्टेटमेंट देखिए, there is too many people in the room. Left to right analyse करेंगे तो सबसे पहले आपको देयर दिखेगा जो कि एक इंट्रोडक्टरी सब्जेक्ट है। उसके बाद इज आपको लिंकिंग वर्ब दिखेगी, टू क्या है एक एडवर्ब है, मैनी भी एडवर्ब एडवर्ब है, पीपल यहाँ पे एक नाउन है, and in the room in preposition है, the room उस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, प्रॉब्लम मैं आपको बताता हूँ, ये है इज। इज जो आप यहाँ पे यूज कर रहे हो वर्ब, वो इज जो है वो वर्ब गलत यूज हो रही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पीपल जो है वो प्लूरल नंबर का है, वो प्लूरल नंबर का नाउन है, तो इस हिसाब से इज जो होगा वो गलत यूज हुआ है। यहाँ पे आपको आर लिखना होगा, लेकिन आप सभी बोलेंगे सब्जेक्ट तो इसमें देयर है। सब्जेक्ट यहाँ पे देयर जरूर है, लेकिन देयर का कोई नंबर नहीं होता, ना उसका नंबर सिंगुलर होता है ना प्लूरल होता है। जो देयर का नंबर डिफाइन कौन करता है, उसके बाद जो वर्ब लिखी होती है, वर्ब के बाद जो ऑब्जेक्ट लिखा होता है वो डिफाइन करता है देयर का नंबर क्या होगा। अब जैसे मैं आपको बोलूं देयर इज अ गर्ल और यहां लिखूं there are prisoners, there are prisoners. ध्यान से देखिए दोनों के इसमें आप देखोगे देयर जो है सब्जेक्ट तो यही है, ओके, लेकिन एक में इज यूज हुआ है, एक में आर यूज हुआ है। किस लिए? क्योंकि गर्ल जो है सिंगुलर नाउन है, उस हिसाब से सिंगुलर वर्ब यूज की गई है। तो प्रिजनर जो है प्लूरल नाउन है, उस हिसाब से यहाँ पे आर जो है प्लूरल वर्ब यूज की गई है। तो मैं कह रहा हूँ देयर का कोई नंबर नहीं होता, वो उसका नंबर डिफाइन कौन करेगा, वर्ब के बाद जो लिखा हुआ ऑब्जेक्ट। ठीक है, वर्ब के बाद लिखा हुआ ऑब्जेक्ट यहाँ पे पीपल है जो कि प्लूरल है, इस हिसाब से इज जो है आपको ड्रॉप करना होगा, यहाँ पे आर आप लिखेंगे, right. So your your answer would be there are too many people in the room. Next देखते हैं, I kept the book box beside me. ध्यान से देखो, लेफ्ट टू राइट एनालाइज करेंगे स्टेटमेंट को। आई हो गया हमारा सब्जेक्ट, कैप हो गया, कैप्ट हो गया हमारा वर्ब की सेकंड फॉर्म, उसके बाद द बॉक्स हो गया कैप्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट, बिसाइड्स क्या है अगर ध्यान से देखें एक प्रपोजिशन है, और उसके बाद लिखा है मी। लेकिन जब बिसाइड आप विदाउट एस यूज करते हो और जब बिसाइड आप एस के साथ यूज करते हो, ये जो बिसाइड होता है इसका मतलब, मतलब होता है in addition to, addition to. लेकिन ये वाला जो बिसाइड होता है, ये जो प्रेपोजिशन यूज करते हैं, इसका मतलब होता है क्लोज टू मी, ठीक है, क्लोज टू मी या फिर by the side of me, by the side of me. अब इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को समझिए और मुझे बताइए कौन से वाले मीनिंग आपको यहाँ पे चाहिए। I kept the books by the side of me और एडिशनली मी, तो ये तो गलत हो गया ना। तो बिसाइड्स यहाँ पे मीनिंग आपको ये वाला चाहिए, तो यहाँ पे आप बिसाइड का यूज करेंगे ना कि बिसाइड्स का, ठीक है। तो your answer would be I kept the box beside me. Next देखते हैं, I have no expert in the area so I can not do the work. Left to right दोबारा से एनालाइज करते हैं। सब्जेक्ट हो गया आई हैव हो गया आपकी वर्ब, नो आपका देखिए एक्सपर्ट वर्ब के लिए बोल सकते हो, ये आपका एक एडजेक्टिव हो गया है, राइट। तो, अ, एक्सपर्ट हो गया आपका नाउन, इन होगी प्रपोजिशन, इनके बाद ऑब्जेक्ट लिखा है प्रपोजिशन का द एरिया, सो हो गया आपका यहाँ पे, अ, कंजंक्शन भी बोल सकते हो, ठीक है। सो एज अ कंजंक्शन भी यूज होता है, सो एज अ एडवर्ब भी यूज होता है। तो यहाँ पे आप देखोगे so as a conjunction use हुआ है क्योंकि यहाँ पे दो क्लोज को जोड़ा जा रहा है, I can not do the work और I have no expertise expert in the area. और उसके बाद लिखा गया I can not do the work, ये सेकंड क्लोज होगी। तो मैं डायरेक्टली इस पे आता हूँ, आंसर पे आता हूँ। देखिए एक्सपर्ट जो है ये गलत यूज हुआ है, यहाँ पे एक्सपर्टीज होना चाहिए, एक्सपर्टीज होना चाहिए। रीजन बीइंग एक्सपर्टीज किसी स्किल के बारे में बताता है, एक पर्सन की स्किल या फिर नॉलेज। एक्सपर्ट जो होता है वो एक्सपर्ट एक पर्सन के बारे में बोला गया है जो कि किसी स्किल को बहुत अच्छी तरह से जानता है, ठीक है। तो फर्क इसमें इतना है, एक्सपर्ट जो होता है जो नाउन को डिफाइन करता है, एक पर्सन को डिफाइन करता है जो कि किसी पर्टिकुलर स्किल के अंदर बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड है। लेकिन एक्सपर्टीज क्या होती है, वो स्किल के बारे में बात हो रही है, एक पर्टिकुलर स्किल के बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो I have no expertise in the area, मेरे पास वो स्किल नहीं है, मेरे पास वो नॉलेज नहीं है उस एरिया की, so I can not do the work. यहाँ पे ये वाली मीनिंग आपको चाहिए, हालाँकि दोनों ही नाउन है, ठीक है। तो इसके अंदर आंसर क्या हो गया, I have no expertise in the area so I can not do the work. समझे? तो कई बार जो है चीज़ें ग्रामेटिकली ठीक लिखेंगी, दिखेंगी, सिंटेक्स से ठीक दिखेंगी, लेकिन उनका कॉन्टेक्स्ट गलत होगा। यहाँ पे आप देखोगे इसका मीनिंग गलत बन रहा था, इस हिसाब से इसको चेंज किया है, ग्रामेटिकली ये ठीक था। नेक्स्ट देखते हैं, let there be no misunderstanding between you and I. Let there be no misunderstanding between you and I. ध्यान से देखिए, लेफ्ट टू राइट दोबारा से इसको एनालाइज करते हैं। तो इसमें आप देखिए बिटवीन क्या है, एक प्रेपोजिशन है, उसके बाद यू क्या है, एक ऑब्जेक्ट लिखा है, मतलब ये ऑब्जेक्टिव केस हो गया, एंड एक कंजंक्शन हो गया, उसके बाद आई लिखा है जो कि सब्जेक्टिव केस है। जब आप किसी के बीच में कंपैरिजन कर रहे होगे तो वो सेम क्या होना चाहिए, सेम केस का होना चाहिए, सब्जेक्टिव या फिर सब्जेक्टिव या फिर ऑब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव, इन्हीं के बीच में कंपैरिजन होगा। अब यहाँ पे आप देखिए यू जो है आपका, यू सब्जेक्टिव केस में भी यू रहता है, ऑब्जेक्टिव केस में भी यू रहता है। तो यहाँ पे जो बिटवीन के बाद ये, ये जो लिखा है, बिटवीन प्रपोजिशन के बाद जो आपने यू लिखा है वो एक ऑब्जेक्टिव केस है, और एंड के बाद जो एंड के बाद आपने लिखा है वो आई आपने लिखा है, वो जो कि सब्जेक्टिव केस है। आपको आई को बदलना होगा किसके अंदर, मी के अंदर, तो आपका आंसर जो है करेक्ट हो जाएगा। Your answer would be let there be no misunderstanding between you and me.
नेक्स्ट देखते हैं, did he played the first match, interrogative sentence है, इसमें कमी ढूंढिए। जैसे डिड है उसके बाद ही लिखा है, प्लेड, यहाँ पे आप देखोगे वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज की गई है, लेकिन डू, डज और डिड इसके साथ आप हमेशा वर्ब की कौन सी फॉर्म, अगर आप लोग फर्स्ट फॉर्म यूज कर रहे हो तो गलत है, फर्स्ट फॉर्म भी सोच रहे हो तो गलत है, बेस फॉर्म होना चाहिए। बेस फॉर्म का मतलब है उसमें एस और एस का भी यूज नहीं होगा, राइट। हालांकि ही के साथ हमेशा क्या लिखते हैं, एस लगा के प्लेस लिखते हैं, लेकिन क्योंकि हम डू, डज और डिड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं बेस फॉर्म यूज करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ प्ले आएगा, right. So answer would be did he play the first match. Next देखते हैं, wanted arm chairs for old people with folding legs. अब देखिए लेफ्ट टू राइट इसको एनालाइज करेंगे। वांटेड क्या होगी, वर्ब होगी। आर्म चेयर क्या होगी, ये आपका सब्जेक्ट हो गया। फॉर क्या हो गया आपका, एक प्रेपोजिशन हो गया, ठीक है। Old people with folding legs, ये क्या होगी, एक आपकी, ये आपकी एक एडवर्ब क्लोज होगी, या फिर इसको एडजेक्टिव क्लोज बोलिए, it is not adverb clause but it's a adjective clause, ठीक है। ये एक एडजेक्टिव क्लोज हो गई आपकी, राइट, ये आपकी एक एडजेक्टिव क्लोज होगी, ठीक है। तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है, मैं आपको बता दूं, प्रॉब्लम ये है, आप इसको ध्यान से देखोगे, वांटेड क्या हो गया हमारी वर्ब होगी, आर्म चेयर्स क्या होगी हमारी, आर्म चेयर्स हमारी क्या होगी, सब्जेक्ट। लेकिन इसमें जो सीक्वेंस है वर्ड का वो गलत है, सीक्वेंस जो है गलत है। सीक्वेंस कैसे होना चाहिए, सीक्वेंस ये होना चाहिए, arm chairs with folding legs wanted for old people. अब जो एडजेक्टिव है ना, एडजेक्टिव फ्रेज है विद फोल्डिंग लेग्स, ये जो एडजेक्टिव फ्रेज है ये पीपल के लिए नहीं है। जो ये विद फोल्डिंग लेग्स है जो मैंने आपको बोला, ये एक एडजेक्टिव फ्रेज है, ठीक है, ये पीपल को डिफाइन नहीं कर रही है, ये डिफाइन किसको कर रही है, आर्म चेयर को। तो इसको आर्म चेयर के साथ लिखिए, arm chair with folding legs wanted for old people, तो ये करेक्ट होगा, अदरवाइज ये गलत है, राइट। उसके साथ हम देखते हैं colleges spend a lot of money on equipments. अगर आपको कॉन्सेप्ट पता होगा नाउन का, आपको पता है देर आर सर्टेन नाउन्स जो कि सिंगुलर और प्लूरल फॉर्म उसकी एक ही रहती है। अब जो इक्विपमेंट है वो क्या है, वो आपका अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसको आप प्लूरल फॉर्म में नहीं लिख सकते। It's an concept of noun. Equipment जो है अनकाउंटेबल नाउन है, प्लूरल फॉर्म नहीं होती, आपको क्या लिखना होगा, सिर्फ equipment. Next is I shall respond to your letter after I return back. बिल्कुल सामने ही आपके आंसर है, सुपरफ्लुअस कॉन्सेप्ट है, सुपरफ्लुअस, जरूरत नहीं है बैक की, क्योंकि रिटर्न का मतलब भी क्या होता है, किसी को वापस करना चीज, बैक का मतलब भी क्या होता है, रिटर्न, मतलब दोबारा से उसको रिटर्न करना। तो दो जो मीनिंग के वर्ड हैं आप एक साथ इकट्ठा यूज ना करें, वो गलत है। तो आपको यहाँ पे बैक ड्रॉप करना होगा डायरेक्टली, बैक ड्रॉप करने से आपका आंसर जो है ठीक हो जाएगा। I shall return to your letter after I return. Next is the meeting will be held between ten A M to five P M. The meeting will be held between ten A M to five A P M.
अब यहाँ पे आप देखोगे द मीटिंग हो गया सब्जेक्ट, विल क्या हो गया, मोडाल यूज हुआ है, उसके साथ be held, will, will be held, ये आपका हो गया पैसिव फॉर्म, ये आपका पैसिव फॉर्म हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बिटवीन क्या हो गया, आपकी प्रपोजिशन होगी। उसके बाद ten A M to five P M, लेकिन आपको पता होगा बिटवीन और एंड का पेयर होता है, बिटवीन और एंड यूज करते हो आप एक साथ, बिटवीन और टू नहीं यूज करते। फ्रॉम और टू यूज होता है एक साथ, ये कोरिलेटिव कंजंक्शंस होते हैं, बिटवीन और एंड यूज होता है, ठीक है। तो आपको टू यहाँ से ड्रॉप करना पड़ेगा, यहाँ पे आप क्या यूज करोगे, एंड का यूज करोगे। दस से पाँच बजे के बीच में मीटिंग कभी भी हो सकती है, तो यहाँ पे आपको जो मीनिंग चाहिए वो ये मीनिंग चाहिए, इस हिसाब से आपको यहाँ पे एंड यूज करना पड़ेगा। Next is he is one of the finest actor in the Indian cinema. Now Indian cinema के अंदर वो सबसे क्या है, एक, अ, फाइनेस्ट एक्टर है, one of the finest actor, there are multiple finest actor, लेकिन वो उनमें से एक है। तो इसके अंदर आप देखोगे वन ऑफ मैनी वाली जब भी आप ये, ये, अ, पर्टिकुलर इक्वेशन देखते हो तो ये मैनी होता है, ये होता है टोटल, और ऑफ प्रीपोजिशन से पहले जो वन होता है ये होता है उसका पार्ट। जब आप किसी चीज़ का कोई पार्ट बनाने की कोशिश कर रहे हो तो उसका मतलब वो चीज़ जो है प्लूरल के अंदर होनी चाहिए, राइट। तो जो फाइनेस्ट एक्टर है ये क्या है, यहाँ पे सिंगुलर दिख रहा है, तो सिंगुलर चीज़ का आप पार्ट नहीं बना सकते, आपको इसको प्लूरल करना होगा। तो यहाँ पे आप एक्टर्स लिखोगे, ठीक है। तो एक्टर्स लिखते ही आपका जो आंसर है वो ठीक हो जाएगा। Next is rewrite the following sentences as directed. He said that his neighbour was bitten by a dog. ये आपको डायरेक्ट स्पीच के अंदर क्या करना है, चेंज करना है, हो जाएगा डायरेक्ट स्पीच के अंदर अगर आप इसको चेंज करोगे। सबसे पहले देखिए ही सेड क्या है, रिपोर्टिंग वर्ब है, दैट कंजंक्शन है, his neighbour was bitten by a dog, ये आपका पैसिव फॉर्म के अंदर है, कोई दिक्कत नहीं है, और ये आपका रिपोर्टिंग स्पीच है, ठीक है। जब भी आप इनडायरेक्ट और डायरेक्ट के अंदर चेंज करते हो आपको दैट जो कंजंक्शन है वो क्या करना पड़ता है, ड्रॉप करना पड़ता है, उसके उसके, उसके रिप्लेस करने के बाद आपको कोटेशन मार्क यूज करने पड़ते हैं। यही चीज हम यहाँ पे करेंगे। अब यहाँ पे जो सैड वर्ब है इसको हम सैड वर्ब को ऐसे ही रहने देंगे। हिज जो है, हिज वो किसके अकॉर्डिंग चेंज होता है, फर्स्ट पर्सन के, और आप देखोगे फर्स्ट पर्सन के चेंज होगा अकॉर्डिंग, मतलब आई के अकॉर्डिंग चेंज होगा, लेकिन हिज जो है ये पॉजेसिव प्रोनाउन है, राइट। तो आई का पॉजेसिव प्रोनाउन क्या होगा, माई, राइट। तो आई का पॉजेसिव प्रोनाउन होगा माई, तो यहाँ पे my neighbour was bitten by a dog, ठीक है। तो ये आंसर आपका रहेगा। Next is he so weak that he can not play. आपको रीराइट करना है using to adverb, rewrite using to adverb, he is so weak that he can not play. अब टू एडवर्ब का जब आप यूज करोगे तो टू के साथ हमेशा ये वाला टू भी आता है, राइट। टू और टू का पेयर होता है, तो आपको क्या करना होगा, जब आप टू यूज करोगे तो आपको सो क्या है ड्रॉप करना पड़ेगा। सो भी एक एडवर्ब है, राइट। और मैंने आपको बोला था टू नेगेटिव मीनिंग कन्वे करता है और सो जो है आपका पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करता है। हालांकि टू यूज करने से सेंटेंस नेगेटिव नहीं होता, मीनिंग नेगेटिव कन्वे होता है, ध्यान रखना। टू यूज करने से मीनिंग नेगेटिव कन्वे होता है, सेंटेंस नेगेटिव नहीं होता। सो यूज करने से जो आपका मीनिंग आएगा वो पॉजिटिव होगा, right. Now he is so weak that he can not play, आप इसको लिखेंगे he is too weak, he is too weak To play, to play क्या है? इन्फिनेटिव है, मतलब एक वर्ब है जिसका सब्जेक्ट कौन होगा? ही होगा, ठीक है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था, कोई भी सब्जेक्ट बिना किसी वर्ब के आप लिख सकते हो, लेकिन कोई वर्ब बिना किसी सब्जेक्ट के नहीं लिख सकते, ठीक है। तो जो टू प्ले होगा, ये हमारी जो इन्फिनेटिव होगा, जो एक वर्ब की तरह काम करेगी, इसका जो सब्जेक्ट होगा वो होगा ही, राइट। तो आपका आंसर होगा, इसको मैं ज़्यादा एक्सपेंड नहीं करूंगा because it's, it's a long concept, he is too weak to play. Next देखते हैं, he was ill, he came to the party. आपको डिस्पाइट क्या यूज़ करना है? प्रपोजिशन यूज़ करना है। डिस्पाइट क्या होती है? प्रपोजिशन यूज़ होती है, right. Now he was ill, he came to the party, आपको क्या करना है? डिस्पाइट प्रपोजिशन यूज़ करनी है। तो कैसे आप इसको चेंज करोगे? एक आइडिया को आप प्रपोजिशन के बाद लिख दोगे, राइट। एक आइडिया को आप, इसमें दो आइडिया दिख रहे हैं, he was ill, he came to the party, right, he came to the party. इसमें जो डिपेंडेंट आइडिया है, एक तो होगा इंडिपेंडेंट आइडिया, एक डिपेंडेंट आइडिया। डिपेंडेंट आइडिया को आप डिस्पाइट के बाद लिख दोगे, आपका काम चल जाएगा, ठीक है। अगर इसमें हम देखें, despite being ill he came to the party, he came to the party, ये इंडिपेंडेंट क्लोज है, इसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है, इसका इंडिपेंडेंट मीनिंग है, राइट। ही वॉज इल, लेकिन इसके पीछे आप देखोगे ही वॉज इल जो है ये थोड़ा डिपेंडेंट लग रहा है, इसका इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस नहीं है, इसको हम क्या कर सकते हैं, डिस्पाइट प्रपोजिशन के बाद लिख सकते हैं। तो आंसर होगा despite being ill he came to the party. Next देखते हैं, commercial reasons rule the cinema industry, passive voice के अंदर चेंज करना है। नाउ सी, इसमें द सिनेमा को आप क्या बना दोगे, सब्जेक्ट बना दोगे, बना दिया। जैसे सपोज कीजिए आपने द सिनेमा को क्या बना दिया, सब्जेक्ट बना दिया, the cinema industry, cinema industry हो गया। सिनेमा इंडस्ट्री के बाद आपको पैसिव बनाना है, पैसिव फॉर्म के अंदर वर्ब यूज करनी है, लेकिन इसके अंदर जो वर्ब देखोगे आप रूल है, मतलब पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज हुआ है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज हुआ है तो उस हिसाब से आपके वर्ब की फॉर्म जो यूज होगी वो भी पास्ट इंडेफिनिट टेंस ही रहेगा। लेकिन बी की फॉर्म कौन सी यूज करोगे, according to the subject the, the, uh, cinema industry जो कि सिंगुलर सब्जेक्ट है, आपको इज यूज करना पड़ेगा सिंगुलर वर्ब, और उसके हिसाब से आपको रूल्ड लिखना पड़ेगा वर्ब की थर्ड फॉर्म, राइट। तो ये अब पैसिव बन गया, the cinema industry is, is ruled by the commercial reason, is ruled by commercial reasons. Next is and the last is she must weep और she will die. आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के अंदर चेंज करना है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के अंदर what are complex sentence, what are simple sentence and what are compound sentence. Simple sentence के अंदर क्या होता है, एक ही क्लोज होती है, लेकिन इसके अंदर आप देखोगे दो क्लोज है, तो इसका मतलब ये क्या है, आपकी कंपाउंड सेंटेंस है। ये आपका कंपाउंड सेंटेंस है। कंपाउंड सेंटेंस के अंदर कोऑर्डिनेट कंजंक्शन यूज होते हैं। कंपाउंड सेंटेंस के अंदर कोऑर्डिनेट कंजंक्शन यूज होते हैं, जो कि होता है fan boys. F stands for F, F stands for for, A for and, N for nor, B for but, O for और, Y for yet, S for so. ये क्या हो गया आपका फैन बॉयज। और ये कोऑर्डिनेट कंजंक्शंस होते हैं। कोऑर्डिनेट कंजंक्शन की हेल्प से हम क्या बनाते हैं, कंपाउंड सेंटेंस। तो ये जो गिवन स्टेटमेंट है आपकी, ये आपका कंपाउंड सेंटेंस है। ये आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस के अंदर चेंज करना है। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या होते हैं, जिसके अंदर सबऑर्डिनेट कंजंक्शंस यूज होते हैं। सबऑर्डिनेट कंजंक्शंस कौन कौन से होते हैं, if, right, whether, since, otherwise, W H family के सारे वर्ड, डब्ल्यू एच फैमिली के सारे वर्ड, व्हेन, व्हेनेवर, वेयर और डब्ल्यू के, डब्ल्यू एच फैमिली के, डब्ल्यू फैमिली के सारे वर्ड, हाउ, राइट। तो ये सारे वर्ड्स जो है मिलके क्या बनाते हैं, सबऑर्डिनेट कंजंक्शन बनाते हैं, जो कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाते हैं बाद में। तो यहाँ पे आपको जो और कंजंक्शन है, जो कि कोऑर्डिनेट कंजंक्शन है, वो ड्रॉप करना होगा। उसकी जगह आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, उसकी जगह आपको सबऑर्डिनेट कंजंक्शन यूज़ करना पड़ेगा, जो कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाएगा। तो आप क्या करोगे, सबऑर्डिनेट कंजंक्शन को यूज़ करोगे। तो आंसर आपका आएगा she must weep otherwise she will die. She must weep otherwise she will die, right. तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था।